Hello friends, welcome to FDSPharmacy। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Pharmacognosy का जो चैप्टर नंबर फाइव है, स्टडी ऑफ Crude Drugs, उसकी आज क्लास सिक्स है, ठीक है। इससे पहले हम क्लास फाइव, क्लास फोर और क्लास थ्री और क्लास टू, क्लास वन में बात कर चुके हैं, ठीक है। अगर वो भी आपको देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आज की क्लास में हम Topics कवर करेंगे ये, ठीक है। पहले हम देखेंगे Antihypertensive क्या होते हैं, ठीक है। फिर Rauwolfia ड्रग के बारे में हम डिटेल में देखेंगे। अगर आप PDF note download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, FDSPharmacy डॉट इन से, और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू और आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस की सारी नोटिफिकेशन डालते हैं, ठीक है। वहाँ से क्या है, आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। पहले देखते हैं Antihypertensive क्या होते हैं। अगर मेनली सिंपल वर्ड्स में बताऊं तो Antihypertensive वो ड्रग होते हैं जो ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है तो उसको कम करने में काम आते हैं, ठीक है। अगर सिंपल वर्ड्स में देखा जाए तो आपके घर में भी कोई ना कोई होगा जिसका क्या है कि बीपी हाई हो जाता होगा। बीपी का मतलब होता है ब्लड प्रेशर। तो Antihypertensive जब दिया जाता है जब बीपी हाई हो जाता है, यानी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है जब, ठीक है। और देखते हैं हम, the pressure extracted by the blood against the wall of the blood vessel is termed as blood pressure, यानी जो भी ब्लड है वो वॉल्स ऑफ ब्लड वेसल्स के अगेंस्ट में जो भी प्रेशर बना रहा है उसे हम बोलेंगे ब्लड प्रेशर, ठीक है। When the blood pressure persistently remain high, यानी अगर जब ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरटेंशन, ठीक है। उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, हाइपरटेंशन। यानी हाइपरटेंशन में हम कौन से ड्रग लेते हैं, वो होते हैं Antihypertensive, ठीक है। मेनली हम बात कर रहे हैं हाइपरटेंशन की, यानी बीपी हाई हो जाती है उसे क्या बोलते हैं, hypertension. As a result of high persistently high blood pressure the beat the blood vessels and other organs are excessively stretched, ठीक है, स्ट्रेचड हो जाते हैं, ठीक है। Hypertensive पेशेंट और high risk of an abnormal increase in the blood pressure. जो हाइपरटेंशन वाले होते हैं इनको क्या है कि एबनॉर्मल हो जाता है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। This patient also expose to secondary complication result in the disease affecting over the vital organs, यानी इसमें क्या होता है कि कुछ ऑर्गन्स को भी इफेक्ट हो जाता है, ठीक है। ये आप देख सकते हो, कुछ अगर ज़्यादा हो गया है तो उसे हम क्या बोलेंगे, हाइपरटेंशन बोलेंगे, और जो उसमें ड्रग यूज करते हैं उन्हें बोलते हैं हम Antihypertensive, ठीक है। ये देखिए, this is a single factor that may proceed numerous other cardiovascular disease resulting in morbidity and premature death. यानी कभी कभार क्या है कि प्रीमेच्योर डेथ हो जाती है या मोबिलिटी किन कंडी, यही एक ऐसी कार्डियोवास्कुलर डिसीज है जिसकी वजह से हो जाता है। यानी इसका मतलब कि यानी हार्ट अटैक तो किसी को भी आ सकता है, मतलब जो है हार्ट अटैक किसी को भी आ सकता है, लेकिन उसके क्या है कि ब्लड प्रेशर हाई किसी का भी हो सकता है। बीपी हाई होगा तो उसके माइंड पे असर पड़ेगा, ठीक है, उसके द्वारा क्या हो जाता है, डेथ भी हो जाती है, ठीक है। It has found to affect 25% of adult population, यानी ये देखा गया है कि जो 25% ऑफ एडल्ट पॉपुलेशन है उसमें ये अफेक्टेड है, 25% अफेक्टेड है। It is in 25% a significant risk factor for the death resulting from, uh, CHF, stroke, MI and renal failure। यानी 25% में देखा गया है कि जो डेथ हो रही है किस वजह से, CFS की वजह से, स्ट्रोक की वजह से, MI की वजह से और रेनल फेल्यूर की वजह से, ठीक है। तो ये सब कब हो जाती है, जब अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, ठीक है। इन अनट्रीटेड केसेस, अगर हम ट्रीट नहीं करते हैं, it result in the complication such as other heart problems, kidney disease and stroke. अगर हम इसे ट्रीट नहीं करते हैं तो इससे और भी जो अदर हार्ट प्रॉब्लम्स हो जाती हैं वो होती हैं, ठीक है, किडनी रिलेटेड डिसीज हो जाते हैं, स्ट्रोक हो जाता है, ठीक है। Factors that may be responsible for the contributing in the incidence of hypertension it include urban lifestyle या कल्चर या डाइट एंड स्ट्रेस। यानी कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है हाइपरटेंशन के लिए, या अर्बन लाइफस्टाइल यानी वो कौन से लाइफस्टाइल में रह रहे हैं वो भी हो सकता है, कल्चर भी हो सकता है, वहाँ का कल्चर कैसा है उसकी वजह से भी, और डाइट और स्ट्रेस की वजह से भी हाइपरटेंशन हो सकता है। हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाना, ठीक है, ये सारी कंडीशंस में हो सकता है, ठीक है। बेसिकली आप हाइपरटेंशन का मतलब तो समझ ही गए होंगे, अगर आपका जो ब्लड प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है उसे हम बोलते हैं हाइपरटेंशन, ठीक है। चलिए अब देखते हैं जो ड्रग है इसका, Rauwolfia, ठीक है। अब हम देखेंगे Rauwolfia के बारे में। Rauwolfia और, अ, सर्पागंध, सर्पागंध is an evergreen plant named after this discover, यानी जो Rauwolfia या सर्पगंध है ये एवरग्रीन प्लांट है और नेम दिया गया है डिस्कवर के ऊपर, जिसका नाम था German doctor and traveller Leonhard Rauwolfia, ठीक है, ये 1582 में, ठीक है, यानी इन साइंटिस्ट के ऊपर नाम दिया गया है जिन्होंने इन्हें डिस्कवर किया था, वो था लियोनहार्ड Rauwolfia, ठीक है, ये कब 1582 में, ठीक है, ये उनका नाम है साइंटिस्ट का, ये भी फिल द ब्लैंक्स क्वेश्चन में या एमसीक्यू में पूछा जा सकता है। Due to it immense therapeutic property it is used in the Ayurvedic and Unani and homeopathy, ठीक है, यानी बिकॉज ऑफ थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज की वजह से इसे हम आयुर्वेदा में भी यूज करते हैं, यूनियन यूनानी में भी यूज करते हैं और होम्योपैथी में भी यूज करते हैं, ठीक है। और सिनोनिम्स की बात करें तो Rauwolfia रूट हो गया, ठीक है, सरपेंटिना रूर रूट, ठीक है, और चोकाट चंद, ठीक है, छोटा चंद, और सर्पोगांड्यूर इंडियन स्नेक रूट भी इसे बोलते हैं हम, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडियन स्नेक रूट जो है किसका सिनोनिम है, तो आपको बताना है Rauwolfia का। ये आप डायग्राम देख सकते हो, ठीक है, ये देखिए कुछ इस तरह के उसके फ्रूट्स और वो होते हैं फ्लावर, ठीक है, ये देखिए लीव्स उसके ये रही, ठीक है, ऐसा हो जाता है, फिर हम प्रोसेस के बाद वो ऐसा हो जाता है, ठीक है।
बायोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो Rauwolfia is dried root of Rauwolfia serpentina Benth, ठीक है, यानी जो Rauwolfia है ये ड्राइड रूट हैं, रूट्स हैं किसके, Rauwolfia सर्पेंटिना बेंथ के, ठीक है। फैमिली की बात करें तो एपोसाइनेसी, एपोसाइनेसी है, ठीक है, इसकी फैमिली, तो फैमिली पूछी जा सकती है, फैमिली क्या है, एपोसाइनेसी। केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो Rauwolfia, ये यू है, Rauwolfia contain about 0.7 to 2.4% of total alkaloid thallus from which more than 80 alkaloids have been isolated, यानी zero point zero, zero point seven to two point percent of total alkaloid होते हैं, उसमें 80 alkaloids have been isolated, ठीक है। अब देखें थेरेपेटिक इफेक्ट की बात, it is a hyper hypotensive drug having a strong sedative and hypertensive activity, यानी ये एक Hypertensive ड्रग है, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग सेडेटिव और Hypertensive एक्टिविटी में यूज किया जाता है, ठीक है। हाइपरटेंशन यानी जो बीपी हाई हो जाता है ब्लड प्रेशर में मेनली लिया जाता है, उसी के लिए तो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। It is a mild tranquilizer and used for the removing low level of anxiety, ठीक है, एनेक्सिटी, ठीक है, यानी ये ट्रांसक्यूलर की तरह भी काम करता है, ठीक है, क्या लो लेवल ऑफ एंटीसिटी निकालने के लिए, ठीक है, anxiety. It is rich source of indole alkaloid of medicinal value such as reserpine, यानी इसमें सबसे ज़्यादा रिच सोर्स है एल्कलॉइड के जो मेडिसिनल वैल्यू है वो है रेसिपाइन, ठीक है। अजमालिनी, ठीक है, अजमालिनी serpentine which is used in the treating of circulatory disorder, ये यूज किए जाते हैं किस लिए, सर्कुलेटरी डिसऑर्डर्स के लिए, ठीक है। Its root are used for the managing and lowering the blood pressure, यानी इसके जो ड्रग्स हैं वो सॉरी रूट्स हैं वो यूज किए जाते हैं किस लिए, ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए, ठीक है। अगर ज़्यादा हो जाता है तो तभी तो हम कम करेंगे, जब तो वो सॉल्व होगी ना प्रॉब्लम, हाइपरटेंशन की problem. Due to the presence of reserpine which is dilate the blood vessels, यानी रेसिपिन होने की वजह से वो क्या करता है, डायलेट्स कर देता है ब्लड वेसल्स को, और depress C N S activities and act as a hypnotics, ठीक है। Deserpidine and rescinnamine are also used as a hypotensive and tranquilizer, यानी जो डेसिपाइडिन है और रेसिन अमाइन है ये इसे भी हम Hypertensive की तरह और ट्रांजिकुलर की तरह यूज करते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास में हमने क्या क्या देखा, देखिए पहले हम देखे Antihypertensive क्या होते हैं, ठीक है, फिर Rauwolfia के बारे में देखा। अगर आप PDF नोट Download करना चाहते हो इसकी तो हमारे वेबसाइट पर से कर सकते हो। D.Pharma के सारे ही चैप्टर और सारे ही सब्जेक्ट के वहाँ पे नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहाँ पे आप डेली बेस एमसीक्यू और जो एग्जिट एग्जाम है वहाँ उसकी भी प्रैक्टिस कराते हैं, ठीक है। और लाइक करें और अपने फार्मेसी फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें अब वीडियो को, ठीक है। और thank you for watching the video.